So good morning to all of you. So हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा जो चैप्टर है fractions and decimal. Fraction fraction and decimal decimal ये दूसरा क्लास होगा fraction एंड डेसिमल का, ठीक है। पहला लेक्चर हम लोगों ने कर लिया है I think. तो यहाँ पर मैं इसमें देख रहा था fraction एंड डेसिमल में हम लोगों ने स्टार्ट किया था कंपैरिजन ऑफ fraction, ठीक है। पहला comparison of comparison of of fraction, comparison of fraction, ठीक है। फ्रैक्शंस के कंपैरिजन करते आना चाहिए हमें, ठीक है। तो पहले मैं बोलूंगा कि हमारे जो fraction है वो कुछ इस तरह के हो सकते हैं। लेट से कि एक fraction, एक एक fraction एक ए वन या ए बाई बी है और दूसरा क्या है सी बाई डी है, इस तरह का कोई, यानी ए और बी यहाँ पर कोई नंबर होगा, यहाँ पे सी एंड डी कोई नंबर होगा। तो इस तरह के दो fraction हमें मिलेंगे, ठीक है। तो fraction को कंपेयर करने के लिए दो fraction कौन बड़ा है कौन छोटा है उसको देखने के लिए या तो मैं दोनों का न्यूमरेटर सेम कर दूंगा और या तो दोनों का मैं डिनोमिनेटर सेम कर दूंगा, ठीक है। तो अगर मैं न्यूमरेटर सेम करता हूं, लेट से अगर पूछा गया मुझसे कि थ्री बाई सिक्स या वन बाई वन नहीं, कुछ और लेते हैं। लेट से हमने लिया कि nine by five, four by five, three by five, इन सभी में पूछा जाए कि सबसे बड़ा कौन है, तो जिसका न्यूमरेटर, यानी कि यहाँ पे देखेंगे कौन सेम है, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा वो सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि नाइन बाई फाइव की वैल्यू जो होगी वो बड़ी होगी किससे, फोर बाई फाइव से, और ये फोर फाइव बाई फाइव जो होगा वो बड़ा होगा थ्री बाई फाइव से। दूसरा मैं ये कह सकता हूं कि अगर मुझे मुझे क्या मिल जाए, न्यूमरेटर सेम मिल जाए। लेट से मैंने बोला कि अगर ऊपर फोर हो, ऊपर फोर हो और नीचे नाइन हो, सपोज कीजिए फोर बाई नाइन हुआ, या या मान लीजिए फाइव बाई नाइन हुआ, या सॉरी मैं ऊपर वाले को ऊपर वाले को सेम रखना चाहता हूं ना, ऊपर मुझ, मुझे मिल गया फिर फोर बाई मान लेट से सेवन मिल गया, और फिर फोर बाई लेट से फिफ्टीन मिल गया। अगर ये तीन तरह के नंबर मिले मुझे तो मैं इसमें कंपैरिजन करना है तो मैं ये कहूंगा कि जिसका जिसका डिनोमिनेटर क्या होगा, बड़ा होगा, उसकी वैल्यू सबसे छोटी होगी। यानी कि मैं कह सका और सबसे छोटा होगा, यानी कि फोर बाई सेवन की वैल्यू जो होगी वो सबसे बड़ी होगी, बिकॉज इसका डिनोमिनेटर क्या है, सबसे छोटा है, ठीक है। This greater than four by nine and this is greater than four by fifteen. तो इस तरह से कंपैरिजन करेंगे, यानी कि अगर डिनोमिनेटर सेम होगा तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा उसकी वैल्यू सबसे बड़ी, और जिसमें न्यूमरेटर सेम होगा उस जिसका डिनोमिनेटर सबसे छोटा उसकी वैल्यू सबसे बड़ी। तो इसी बात को मैं लिखता हूं, if, if two fractions, two fractions, two fractions having, having same numerator, having same denominator, पहले लिख लेते हैं, पहले डिनोमिनेटर वाला रिजल्ट हमने लिखा है, having same denominator, having same denominator, denominator, ठीक है, जिसका डिनोमिनेटर क्या हो, सेम हो, the numerator, the fraction, the fraction, then the fraction, then the fraction with, with greater numerator, with greater value of numerator, with greater value of, of numerator, numerator, greater is the value of fraction, greater is the value of, the value of the fraction. बात आया समझ में भाई कि अगर कोई दोनों, यानी कि if two fractions having same denominator, दो fraction जिसके डिनोमिनेटर क्या है, सेम है, जैसा कि यहां पर पहले वाले केस में जिसके डिनोमिनेटर क्या है, सेम है, then the fraction with greater value of numerator, यानी कि वैसा fraction जिसकी वैल्यू, जिसका न्यूमरेटर क्या है, बड़ा है, यानी ऐसा fraction जिसका न्यूमरेटर क्या है, बड़ा है, तो greater is the value of the fraction, वहां पे fraction की वैल्यू क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, ठीक है। And in another way, in another way I can say कि if two fractions, if two fractions having uh, if two fractions having having same numerator same numerator, इसमें क्या हो, न्यूमरेटर सेम हो जाए, having same numerator, then the fraction then the fraction then the fraction having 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 less value of having less value of less value of denominator having less value of denominator is having less value of the denominator, the greater is the fraction, the greater is the fraction. Fraction. यही बात मैंने यहाँ पर किया हुआ है, यानी कि जिसकी जिस जिसमें न्यूमरेटर क्या है, सेम है, तो मैं डिनोमिनेटर को देखूँगा, अगर जिसका डिनोमिनेटर जितना छोटा होगा उसकी वैल्यू, उस fraction की वैल्यू उतनी बड़ी होगी, ठीक है। तो ये दोनों मेथड कोई अलग अलग मेथड्स नहीं है भाई, मेथड क्या है, सेम है, ठीक है, मेथड क्या है, सेम है। तो आते हैं कुछ क्वेश्चंस पे। देखिए मैंने आपके क्वेश्चंस लिए हैं आपके बुक के ही, ठीक है, आपके बुक का ही क्वेश्चन लिया हुआ है मैंने। लेट से मुझे दिया गया कि आपके एक्सरसाइज में कंपेयर करना है three by five and four by three को। चलिए सभी लोग कंपेयर करके दिखाइए तो three by five and four by seven, four by seven, इसको कंपेयर करना है। एवरीवन, स्क्रीन सभी को विजिबल है ना? हाँ, स्क्रीन विजिबल। तो three by five and four by seven को आपको क्या करना है, कंपेयर करना है। क्वेश्चन के फॉर्म में लिख दूँ, कंपेयर, आंसर चैट सेक्शन में सभी लोग दीजिए। Compare Compare three by five and four by seven. बहुत अच्छे, मयंक का आंसर आ गया, आयुष का आंसर आ गया, और कोई नहीं। और लोग दीजिए। आलोक, आपका आंसर नहीं आया बाबू, तो दोनों के अलग अलग आंसर आ रहे हैं, आयुष और नहीं, आयुष ने दोनों आंसर दे दिया, ठीक है। हाँ आयुष बताइए,
सर दो दो आयुष है।
दो दो आंसर होगा, कोई एक ही बड़ा होगा ना, दोनों को कंपेयर करना है, which one is greater and which one is lower. तो मैं क्या करूँगा, अच्छा दो आयुष है, ओ ओके ओके, चलिए तो मैं क्या करता हूं, दो, दोनों के अलग अलग आंसर आ रहे हैं, तो let me check, let me check. सबसे पहले मैं बोलूँगा कि मेरे पास ये थ्री बाई, मैं पहले प्रोसीड करता हूं किससे, न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर को इक्वल करता हूं। डिनोमिनेटर को इक्वल करने के लिए मैं क्या करूँगा, इक्वल कैसे कर लेते हैं ये भी सीख लेते हैं। ये जो भी न्यूमरेट डिनोमिनेटर्स हैं मैं उसका एलसीएम लेता हूं, तो मैं बोलूँगा take, take the LCM of, the LCM of, of five comma seven, ठीक है, फाइव कॉमा सेवन का मैं क्या करूँगा, एलसीएम लूँगा। तो देयरफॉर एलसीएम मुझे मिलेगा एलसीएम, एलसीएम ऑफ फाइव, देखिए एलसीएम फाइव कॉमा ब्रैकेट में फाइव सेवन लिख देता हूँ, तो इसका मतलब मैं फाइव कॉमा सेवन का एलसीएम फाइंड आउट करने जा रहा हूँ, and this is something thirty five, ये मुझे थर्टी फाइव मिलेगा। नाउ आई कैन राइट कि मुझे three by five, three by five को इक्वल करना है, क्या करूँगा मैं, इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस में ले जाऊँगा। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में ले जाने के लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर उसके एलसीएम में, एलसीएम के बराबर उसका डिनोमिनेटर करना चाहता हूँ, तो मैं थ्री बाई फाइव और यहाँ पे थर्टी फाइव करने के लिए मुझे सेवन से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो आई कैन राइट कि सेवन से मल्टी, सेवन बाई सेवन से मल्टीप्लाई किया हमने, तो यहाँ पर मुझे twenty one by thirty five मिला। और जो दूसरा न्यूमरेटर है four by seven, four by seven, sorry four by seven, उसको मैं लिख सकता हूँ फोर बाई सेवन, कि ये फोर बाई सेवन हुआ और इसमें डिनोमिनेटर को थर्टी फाइव करने के लिए मुझे फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा दोनों में। तो I can write कि ऊपर मुझे ट्वेंटी मिल जाए, मिल जाएगा और नीचे मुझे अगेन थर्टी फाइव मिला। तो मैं देख रहा हूं, नहीं आयुष गलत आंसर है, आपने किसी को इक्वल नहीं किया ना, तो आपने आयुष कुमार है एक करके, ठीक है, वी लिखा हुआ है, तो आपने तो ना न्यूमरेटर को इक्वल किया और ना डिनोमिनेटर को इक्वल किया, ठीक है। तो जिनका थ्री बाई फाइव, तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि देखिए इन दोनों fraction को देखिए, इन दोनों fraction में इनका डिनोमिनेटर सेम है, तो मैंने बोला था कि अगर डिनोमिनेटर सेम हो तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा उसकी वैल्यू बड़ी होगी। तो किसका, यानी कि मैं बोल सकता हूं that is I can say कि 21 is greater than, 21 is greater than कितना हो जाएगा 20। मैं दोनों तरफ क्या कर लेता हूं, 35 से डिवाइड कर लेता हूं, तो 21 डिवाइडेड बाई 35 इसकी वैल्यू जो होगी वो बड़ी हो जाएगी 20 बाई 35 से, और ये 21 बाई 35 जो मुझे आया हुआ है वो 3 बाई 5 से आया हुआ है, तो मैं बोलूंगा कि 3 बाई 5 जो है वो मेरा ग्रेटर वैल्यू होगा, यानी 3 by 5 is greater than, 3 by 5 is greater than what, 4 by 7। तो I can write कि 3 by 5 is greater than 4 by 7, ठीक है, इस तरह से। तो आयुष आपका एक आयुष का I think सही आंसर है, दूसरे आयुष का गलत है, ठीक है, और आ, मयंक का भी आंसर सही है, वेल डन, बहुत अच्छे है। तो एक दो आलोक का क्या आंसर आया है, let me check. आलोक का आंसर, आलोक का भी आंसर गलत आ गया है। आलोक समझ में आया अब? चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, then और ज्यादा क्लियर होगा। चलिए क्वेश्चन है यहाँ पे भी कंपेयर, कंपेयर ये फाइव बाई नाइन, तीन मैं नंबर दूंगा, five by nine comma seven by seven by third, seven by मैं ट्वेल्व ले लेता हूं, और दूसरा मैं ले लेता हूं eight by eight by eight by let से मैंने ले लिया एट नहीं, वेट, यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, हाँ नाइन बाई सिक्सटीन। चलिए इन तीनों को कंपेयर कीजिए, five by nine, seven by twelve and nine by sixteen. इन तीनों को कंपेयर कीजिए, सबसे बड़ा कौन है, फिर उसके बाद बड़ा कौन है, या अरेंज इन द असेंडिंग और descending order you can say. चलिए एवरीवन जस्ट गो थ्रू। मैं प्रोसेस भी पूछ सकता हूं किसी से, सो सभी लोग पेन एंड पेपर के साथ वर्क करेंगे, ऐसा नहीं कि लेटे हुए हैं और वीडियो देख रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। सभी लोग five by nine, seven by twelve, comma nine by sixteen, ये तीन फ्रैक्शंस दिए हुए हैं। बहुत अच्छे, मयंक का आंसर भी आ गया। चेक कर लेते हैं किसका ज्यादा होगा। तो मुझे सबसे पहले एलसीएम लेना होगा, टेक या taking, taking the LCM of, LCM of nine, twelve and sixteen, nine, twelve and sixteen, ठीक है। तो आई थिंक इसका एलसीएम, एलसीएम कितना आ रहा है मयंक? मयंक एलसीएम कितना आ रहा है? Nine, twelve and sixteen. LCM अगर मैं फाइंड आउट करता हूं तो उसके लिए मुझे पहले तीन से इसको, आयुष ना आंसर, अच्छा देखते हैं, अलग-अलग आंसर आ रहे हैं। तो इसको, हम्म, थ्री से मैं पहले कैंसिल करूंगा, या प-, हाँ चलिए कर लेते हैं। थ्री टाइम्स में, ये फोर टाइम्स में, और ये सिक्सटीन का सिक्सटीन रह जाएगा। अब मैं फोर से कैंसिल कर लेता हूँ, फोर से कैंसिल करूंगा तो ये मुझे थ्री ही मिलेगा, ये वन मिल जाएगा और ये फोर मिल जाएगा। तो ये सोलह हो गया और ये नौ हो गया, तो सोलह नौ चौवालीस से, ठीक है। तो एलसीएम मुझे मिल जाएगा, LCM of nine, twelve and sixteen, ये मुझे मिल जाएगा वन फोर फोर, ठीक है, वन फोर्टी फोर मिल जाए, इसका एलसीएम मिल जाएगा, ठीक है। एंड नाउ मैं इस फाइव बाई नाइन को फाइव बाई नाइन को क्या लिख सकता हूं कि फाइव बाई नाइन इंटू मुझे ऊपर सोलह से और नीचे सोलह से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो सोलह पचे अस्सी, eighty upon eighty upon hundred forty four मिल जाएगा। दूसरा, दूसरा मुझे सेवन बाई ट्वेल्व जो है वो मुझे मिल जाएगा कितना, ये सेवन बाई ट्वेल्व और ऊपर ट्वेल्व से नीचे ट्वेल्व से, तब ना हंड्रेड फोर्टी फोर होगा। तो बरसते चौरासी, eighty four divided by hundred forty four. और तीसरा जो fraction है कितना, नाइन बाई सिक्सटीन, इसको मैं नाइन से ऊपर और नाइन से नीचे मल्टीप्लाई करता हूं तो eighty one by eighty one by one forty four. तो मैं देख रहा हूं कि सबसे बड़ा जो मुझे मिला है वो कितना मिला है, एटी बाई, तो मैं कह सकता हूं यहां पर कि eighty by eighty four by eighty four by hundred forty four ये सबसे बड़ा होगा। फिर उसके बाद, उसके बाद कौन बड़ा होगा, eighty one by hundred forty four, eighty one by hundred forty four. और उस, और ये जो बड़ा है किससे, एटी बाई हंड्रेड फोर्टी फोर से। तो मैं यह कह, कह सकता हूं कि मुझे ये जो fraction मिला है कौन सा, एटी फोर बाई वन forty four, ये मिला है मुझे सेवन बाई ट्वेल्व से। सो मयंक का आंसर बिल्कुल सही था, सेवन बाई ट्वेल्व ये सबसे बड़ा fraction होगा। फिर उसके बाद eighty one by one forty four, eighty one by one forty four ये नाइन बाई सिक्सटीन से मुझे मिला था। ये किससे मिला था, नाइन बाई सिक्सटीन से। सो नाइन बाई सिक्सटीन ये मेरा दूसरा बड़ा होगा, दूसरा सबसे बड़ा fraction होगा। और तीसरा जो बचा हुआ है फाइव बाई नाइन, ये तीसरा fraction होगा। तो I think seven by twelve, nine by sixteen और फाइव, then five by nine. बहुत अच्छा, आयुष का आंसर बिल्कुल सही आया है, आयुष का, मयंक का भी आंसर बिल्कुल सही आया है, हम्म, दोनों आयुष का सही आंसर आया है, बहुत अच्छे है। तो I think सबने ये सीख लिया। चलिए, fraction का सम करने आता है क्या? Everybody just write yes और नो। fraction का सम कर लेते हो क्या आप लोग? चैट सेक्शन में सब लोग रिप्लाई कीजिए येस और नो में। बहुत अच्छा, तो मैं बताता हूं, मैं एक दो क्वेश्चन देता हूं, आप लोग करके दिखाइए, आप लोग करके दिखाइए। जस्ट वेट, लिखिए add the following fractions, add the following Add the following fractions. जो भी fractions है उनका सम करना है आपको, ठीक है। सबसे पहला first four by seven plus three by five plus two by two by fourteen. चलिए इसका करके आंसर सभी लोग बताइए तो, just write the answer two by fourteen. तो four by seven plus three by five plus two by fourteen. Everyone, सभी लोग आंसर दीजिए इसका। आयुष ने कर भी लिया। Ayush I think, I think Ayush ने आंसर दे दिया। और लोग रिप्लाई कीजिए, सभी से आंसर आना चाहिए। आलोक आप थोड़ा सा इनएक्टिव हो रहे हो, मुझे लग रहा है कि सो कर तुम देख रहे हो वीडियो। क्लासेस सो कर नहीं करनी है, बैठकर पेन पेपर के साथ करना है। So everybody reply. Ayush का आंसर आया। मयंक इतना, ये फोर्टीन ही है, फोर्टीन ही है ये, फोर्टीन, टू बाई फोर्टीन, चौदह। मयंक का आंसर आ गया, बहुत अच्छे। तो मैं देख लेता हूं, मैं भी मयंक का भी आंसर आ गया, आलोक का भी आंसर आया, मयंक और सभी के आंसर्स डिफरेंट आ रहे हैं और ये दिक्कत वाला कंडीशन है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, देखिए मेरे पास अभी यहाँ पे टू बाई फोर्टीन दिया हुआ है, तो अगर मुझे पता चल जाए कि यहाँ पर ये दोनों सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं है, सिंपलेस्ट फॉर्म या you can say कि लीस्ट फॉर्म क्या होता है, इसको lowest form of a fraction भी बोलते हैं, ठीक है, lowest form of a fraction. इसका मतलब lowest form of a fraction किसको बोलते हैं, जिसमें सिर्फ और सिर्फ वन जो होता है वो कॉमन फैक्टर होता है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। लेकिन मैं यहाँ पे देख रहा हूं कि हमारा न्यूमरेटर और डी, और डिनोमिनेटर दोनों टू से डिविजिबल है, तो मैं ऊपर से इसको कैंसिल कर सकता हूं। तो जस्ट वेट, मान लीजिए आपने नहीं किया तो मैं इसका एलसीएम लेता हूं, फाइव से सेवन, फाइव और फोर्टीन का मैं एलसीएम लूंगा, तो ये एलसीएम मुझे सेवेंटी मिलेगा। तो एलसीएम ले लेता हूं, एलसीएम मुझे एलसीएम मुझे कितना मिल जाएगा, 70 मिल जाएगा। तो मैंने एलसीएम 70 ले लिया यहाँ पर। अब इस 70 को मैं 7 से डिवाइड करता हूं, जो भी यहाँ पे नंबर रहेगा पहला, 70 को 7 से डिवाइड करूंगा तो मुझे 10 मिलेगा, और उस 10 को मैं ऊपर वाले न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करता हूं तो 10 इंटू 4 हो जाएगा, प्लस दूसरा मैं इस 70 को 5 से डिवाइड करूंगा तो 14 मिलेगा, इस 14 को 3 से मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे 14 इंटू 3 मिल जाएगा, और प्लस यहाँ पर मैं 14, ये 70 को 14 से डिवाइड करूंगा तो मुझे 5 मिलेगा और 5 इंटू 2 10 हो जाएगा ये। तो यहाँ पे मैं 5 इंटू 2 लिख लेता हूँ, ठीक है। तो आई, I can write कि मुझे 4 इंटू 10 जो है 40 मिला, 40 plus 42 plus 10 divided by 70, तो ये मुझे मिलेगा 50 50 92 हो जाएगा ना, 92 डिवाइडेड बाई 70। अब मैं देख रहा हूं कि दो मेरे पास कॉमन फैक्टर है, तो ऊपर वाला कैंसिल होगा 2 टाइम्स में, तो 2 टाइम्स में ये कैंसिल होगा तो 46 होगा, और 2 से ये कैंसिल होगा तो 35 होगा, तो 46 बाई 35 ये जो आंसर है, आंसर हमेशा सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। Always write in simplest form, always, always write the simplest form, the simplest form. जो भी सिंपलेस्ट फॉर्म होगा fraction का वो वाला आप करोगे, सिंपलेस्ट फॉर्म, ठीक है। तो I think बहुत लोगों के आंसर आए हुए हैं, सही आए हुए हैं, ठीक है। छप्पन बाई थर्टी फाइव मयंका, तो बहुत लोग के आंसर गलत भी आ गए हैं। हम्म। अब मैं क्या करता हूँ, इवेल्युएट करने देता हूँ, ठीक है, जिसमें एडिशन और सब्ट्रैक्शन एक साथ रहेगा। तो मैं बोलता हूं कि evaluate, evaluate, evaluate the following, evaluate the following. तो पहला मैं ले लेता हूं इसमें क्वेश्चन, लेट से मैंने लिया seven by nine plus four by seven minus three by three by fourteen minus minus, हाँ माइनस ले लेते हैं, यहाँ पर माइनस ले लेते हैं, ये वन बाई थ्री। चलिए इसको कीजिए तो सभी लोग, क्या लिया हमने, seven by nine plus four by seven minus three by fourteen minus one by three. Everyone just try with yourself and then reply in the chat section. सभी लोग अभी तक आंसर नहीं आया किसी का। तो इस बार से मैं, अम, एलसीएम भी लेना आपको सिखाऊँगा। एलसीएम आई थिंक सबको आना चाहिए और आता भी होगा। देखिए तो मैं एलसीएम लेता हूँ, मेरे पास एलसीएम के लिए एलसीएम डिनोमिनेटर का लेते हैं, थ्री है, दूसरा सेवन है, फोर्टीन है और नाइन है। जब मैं एलसीएम लूंगा तो I can write कि कितने से डिविजिबल है ये, तीन से डिविजिबल है। सबसे पहले तो तीन से डिविजिबल है तो मैं कैंसिल कर लेता हूँ, तीन से डिविजिबल है तो ये वन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, सेवन का सेवन ही रहेगा, ये फोर्टीन हो जाएगा और ये, अ, थ्री हो जाएगा। फिर सेवन से ये कैंसिल होगा, सेवन से कैंसिल होगा तो ये वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, ये टू हो जाएगा और ये थ्री हो जाएगा। तो सतनौ तिरसठ, तिरसठ दूनी वन ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। तो इसका एलसीएम जो है वो ट्वेंटी, हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। मयंक का आंसर आया है और मैं भी देखो शायद सही हो, क्योंकि एलसीएम तो उसने सही निकाला है, हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स हो गया। अब मैं क्या, क्या करूंगा, नाइन को, इस वन ट्वेंटी सिक्स को मैं नाइन से क्या करता हूं, डिवाइड कर लेता हूं। कितने टाइम्स में जाएगा, फोर्टीन टाइम्स में जाएगा, fourteen into nine hundred twenty six होता है, तो फोर्टीन इंटू सेवन मैं लिखूंगा, फोर्टीन इंटू सेवन, प्लस का साइन है तो प्लस का साइन दूंगा। फिर मैं क्या करूंगा, सेवन को इससे डिवाइड करता हूं तो अगेन फोर्टीन मिलेगा मुझे, सॉरी ये सेवन से डिवाइड करूंगा तो मुझे कितने टाइम्स में मिलेगा, एटीन टाइम्स में मिलेगा क्या? तो मैं लिखूंगा एटीन इंटू फोर। आप करके देख सकते हो, सेवन को मैं कितने से, हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स को मैं सेवन से डिवाइड करता हूँ, सेवन वन टाइम्स में जाएगा, कितना बचेगा मुझे, फाइव कैरी होगा, सिक्स एट टाइम्स में, तो एटीन आएगा, एटीन इंटू फोर लिखा। फिर यहाँ पे माइनस का साइन है तो मैं माइनस का साइन दे दूंगा। फिर क्या करूंगा, फोर्टीन को इस वन ट्वेंटी सिक्स को फोर्टीन से डिवाइड करूंगा तो मुझे कितना मिल जाएगा, सेवन मिलेगा क्या, सेवन मिलेगा, ठीक है, तो सेवन मिलेगा या नाइन मिलेगा, नाइन मिलेगा आई थिंक, हम्म नाइन मिलेगा, ठीक है। तो नाइन टाइम्स में जाएगा तो नाइन इंटू थ्री हो जाएगा वो, ये कितना होगा, माइनस नाइन इंटू थ्री हो जाएगा। फिर माइनस का साइन, यहाँ पर इसको थ्री से डिवाइड करूंगा तो ये कितने टाइम्स में जाएगा, थ्री को वन ट्वेंटी सिक्स है तो फोर टाइम्स में और ये टू टाइम्स में फोर्टी टू हो जाएगा, तो फोर्टी टू इंटू वन रहेगा, तो वन से मल्टीप्लाई करने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो ये लिख ही लेते हैं फोर्टी टू इंटू वन। तो अब मैं इसको लिख सकता हूँ फोर्टीन इंटू सेवन कितना हो जाएगा, नाइनटी एट हो जाएगा, तो सत्तर अंठानवे, एटीन इंटू फोर जो होगा सेवेंटी टू हो जाएगा, और माइनस ये ट्वेंटी सेवन हुआ और ये कितना होगा, माइनस फोर्टी टू होगा, डिवाइडेड बाई हंड्रेड ट्वेंटी six, hundred twenty six. अब मैं इन दोनों को ऐड कर लूंगा, पहले मैं इन दोनों को ऐड करूंगा तो 92 में ऐड करूंगा 100, ये 170 हो जाएगा, तो 170 यानी कि 170 हो जाएगा ये, और माइनस इन दोनों को ऐड करूंगा एक साथ, दोनों निगेटिव साइन के साथ है तो दोनों को मैं ऐड, ऐड कर लेता हूं, तो ये कितना हो जाएगा, सेवन प्लस टू नाइन हो गया और फोर प्लस टू सिक्स हो जाएगा, डिवाइडेड बाई कितना, वन ट्वेंटी सिक्स। तो ये हंड्रेड जीरो वन हो जाएगा ना, एक सौ सत्तर में से उनहत्तर घट गया तो one zero one divided by one twenty six, इतना नहीं आएगा क्या?
किसी को कोई डाउट हो तो जस्ट रेज योर हैंड, या कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया हो तो बता सकते हो आप। कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं होना चाहिए। 42, ये 27, सात दो सात दो नौ, चार दो छः, एक सौ छः, और ये दो गया 100 और 170, 170 माइनस एक सौ उनहत्तर, वन जीरो वन ही होगा, सही है। One zero one minus one, sorry, one zero one divided by one twenty six. तो आलोक का आंसर बिल्कुल सही आया है, मयंक का भी आंसर सही आया है, बहुत अच्छे, मयंक और आलोक का आंसर सही आया है, आयुष का आंसर गलत आया है, ठीक है, नहीं यही होगा, hundred zero one, one zero one divided by one twenty six ही आएगा आंसर। किसी को कोई डाउट हो, डाउट हो तो जस्ट रेज योर हैंड। अगर किसी को कोई डाउट है तो अपना हैंड्स रेज कीजिए। चलिए, आई थिंक डाउट नहीं है, आगे बढ़ते हैं और कुछ और क्वेश्चंस देते हैं, ठीक है। लेट से हमने मिक्स fraction के साथ दे रहा हूं, लेट से ऐड कर, ऐड करना है आपको three is to one by five plus two is to three by three by ten, three by ten minus one is to, one is to four by five. इसको सॉल्व कीजिए तो सभी लोग थ्री इज टू यानी three whole one by five plus two whole three by ten minus one whole four by five, इनको इवेल्युएट कीजिए, इसको इवेल्युएट कीजिए सभी लोग। Just try and post your answer in chat section. Ayush का आंसर इस बार सबसे पहले आया है।
मयंक का भी आंसर आ गया, दोनों के आंसर बिल्कुल सही है, तो आई थिंक सही आंसर भी होना चाहिए, ठीक है। ध्यान दीजिए, जब आपको होल में मतलब मिक्स fraction में अगर क्वेश्चन दिया हुआ है तो आप आंसर भी मिक्स fraction में ही करोगे, ठीक है। मुझे लग रहा है आलोक का गलत आ गया इस बार, या कैंसिल, कैंसिल नहीं किया है उसने, कैंसिल करेंगे 50 एलसीएम नहीं होगा, एलसीएम सिंपलेस्ट फॉर्म में लेना पड़ेगा। यहाँ पे मैं इसको सॉल्व करने जाता हूँ तो मुझे मिलेगा, ये मैं क्या करता हूँ, जो होल नंबर वाले रहते हैं उसको डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करते हैं, तो थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन हो जाएगा, प्लस वन सिक्सटीन, तो sixteen divided by five plus ये ट्वेंटी प्लस थ्री ट्वेंटी थ्री हो जाएगा डिवाइडेड बाई टेन, और माइनस यहाँ से five plus four nine, nine by five. इनका एलसीएम टेन हो जाएगा भाई, एलसीएम कितना होगा, टेन हो जाएगा एलसीएम। एलसीएम मैंने टेन ले लिया, यहाँ पे टू टाइम्स में कैंसिल होगा, तो अब डायरेक्टली मैं लिखता हूँ two into sixteen thirty two हो जाएगा, प्लस यहाँ पर ये वन टाइम्स में जाएगा तो वन इंटू ट्वेंटी थ्री तो ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, माइनस यहाँ पर टू टाइम्स में तो एटीन हो जाएगा। अब देखिए बत्तीस प्लस तेईस पचपन हो गया, पचपन और माइनस यहाँ पर ये अठारह हो गया, divided by ten, divided by ten. तो ये जो वैल्यू मुझे मिलेगी ये thirty seven divided by ten ये आएगा। और इसको अगर मैं मिक्स्ड fraction के फॉर्म में लिखूंगा तो three whole seven by ten जो होगा ये इसका आंसर आएगा। क्योंकि आप जानते हो अगर कोई भी fraction लिखा रहता है, कोई भी मिक्स्ड fraction लिखा हुआ रहता है, तो यहाँ पर मुझे सबसे पहले तो क्या मिलता है, कोशेंट मिलता है। जो होल नंबर में मिलेगा वो कोशेंट मिलेगा, न्यूमरेटर में जो मिलेगा fraction वाले में पार्ट में जो न्यूमरेटर मिलता है वो रिमाइंडर रहता है। यहाँ पे रिमाइंडर वाला पार्ट होता है, ये तो सबको पता होना चाहिए। और नीचे जो होता है ये डिवाइजर का पार्ट होता है, डिवाइजर वाला पार्ट होता है, ठीक है। 43 नहीं, आयुष कुमार गलत आंसर है बाबू। 43 बाई टेन कहाँ से आएगा? इसको 50, 55 में से 18 सब 18 जाएगा तो कितना बचेगा, 37 बचेगा आई थिंक, ठीक है। तो आलोक का बिल्कुल सही आंसर आया है।
हाँ आयुष का एक आयुष वी करके है, ठीक है, आयुष वी करके है, उसका गलत है, आयुष का सही है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट आते हैं, ठीक है। तो ये अब मैं अगर मैं बोलूं, जैसे मैं क्वेश्चन लिखता हूं, अगर मैं क्वेश्चन लिखता हूं subtract, subtract three whole one by seven, three whole one by seven subtract इतना फ्रॉम, फ्रॉम, अ, नाइन नहीं ले रहा हूं, five whole, five whole two by fourteen. तो मैं ये क्वेश्चन लिखता हूं, इसको सॉल्व कीजिए। Five whole two by fourteen नहीं, ये मैं क्या ले लेता हूँ, थ्री बाई फोर्टीन ले लेता हूँ। चलिए इस क्वेश्चन को कीजिए सभी लोग। Three whole one by seven को सब्ट्रैक्ट करना है मुझे किसमें से, five whole three by fourteen से। आई थिंक बहुत के आंसर आ चुके हैं। निगेटिव में जिनका आंसर है वो बिल्कुल गलत है, ठीक है। मुझे क्या करना है, सब्ट्रैक्ट इतना, इतने को, यानी कि इस पहले वाले को सब्ट्रैक्ट करना है दूसरे से, ठीक है। अगर मुझे बोलेगा कि सब्ट्रैक्ट थ्री फ्रॉम फाइव, तो मैं फाइव में से तीन को सब्ट्रैक्ट करूंगा। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि five whole three by fourteen में से मुझे सब्ट्रैक्ट करना है कितने को, थ्री होल वन बाई सेवन को, ठीक है। तो I can write कि यहां पर जो मुझे वैल्यू मिलेगा, इसको मैं पहले fraction के फॉर्म में लिख लेता हूं, तो सेवेंटी प्लस थ्री सेवेंटी थ्री हो जाएगा। Seventy three divided by fourteen and minus यहां पर मुझे मिलेगा इक्कीस इक्कीस प्लस एक बाईस, बाईस डिवाइडेड बाई सेवन। अगर मैं इसका एलसीएम लेता हूं तो एलसीएम मुझे मिलेगा फोर्टीन, ये तो सेवेंटी थ्री ही रहेगा, और माइनस यहां पर मुझे ये टू टाइम्स में तो two into forty four, two into twenty two, तो फोर्टी फोर हो जाएगा, फोर्टी फोर। अब सेवेंटी थ्री में से फोर्टी फोर को सब्ट्रैक्ट करना है। अगर सेवेंटी फोर रहता और मुझे फोर्टी फोर सब्ट्रैक्ट करना होता तो मुझे मिलता कितना, थर्टी मिलता, लेकिन सेवेंटी थ्री से करना है तो मैं इसको ट्वेंटी नाइन लिखूंगा, ये ट्वेंटी नाइन डिवाइडेड बाई फोर्टीन मिलेगा। तो मयंक का आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है, ट्वेंटी नाइन अपॉन फोर्टीन मयंक का बिल्कुल सही है। ये two whole one by fourteen जो है ये इसका एग्जैक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। आयुष वी का भी सही है इस बार, ठीक है, आयुष वी का भी सही है, आलोक का गलत है, आयुष का भी गलत है, आयुष का भी गलत है, ठीक है। आयुष ने, आलोक ने उल्टा कर दिया था, ठीक है। तो ये समझना पड़ेगा कि हम कैसे प्रोसीड करेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे क्वेश्चन को। चलिए एक और मैं दे रहा हूं, उसको मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूं एक क्वेश्चन का, उसको ट्राई कीजिए आप लोग। स्क्रीन दिख रहा है क्या? ये पेरीमीटर, ये फिगर दिख रहा है सभी को? सभी को फिगर दिख रहा है क्या आपके बुक का? क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, find the perimeter of A B C D, इस तरह से दिया हुआ है। हाँ चलिए दिख रहा है तो इसको ट्राई कीजिए सभी लोग। ओके कोई नहीं, एनसीईआरटी का बनाइए, आपको अपना भी बुक बनाना है। एनसीईआरटी मैंने दिया था पहले क्लास में, नहीं नहीं पहला वाला, ये पहले वाले में क्या तीनों कह रहा है कि फाइंड द पेरीमीटर ऑफ, इसका पेरीमीटर ट्रायंगल ए बी ई का, फिर रेक्टेंगल बी सी डी ई का, और पूछ रहा है कि इसमें किसका पेरीमीटर जो है वो बड़ा है, सॉरी छोटा है, ठीक है।
चलिए आयुष का आंसर आया है सबसे पहले। आलोक का उल्टा आंसर आ गया, इसलिए मुझे ट्राई करना पड़ रहा है। चलिए मैं देखिए आपके सामने फिगर मैंने बना लिया है। अब देखिए यही क्वेश्चन कह रहा है कि इसमें से मुझे ए बी ई का और यानी कि ये ट्रायंगल जो बना हुआ है उसका पेरीमीटर। तो पेरीमीटर आप जानते हो कि लेंथ ऑफ द जो साइड्स होगा या लेंथ ऑफ द बाउंड्री होता है उसी को पेरीमीटर बोलते हैं। पेरीमीटर क्या होगा? किसी भी पेरी किसी भी फिगर का पेरीमीटर निकालना होता है, मैं बाउंड्री को क्या करता हूँ, जि, जितने भी बाउंड्री होता है सबका लेंथ ले लेता हूँ। तो perimeter of triangle.
पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल कौन सा, ए बी ई, कौन सा ट्रायंगल मिल रहा है, ए बी ई। इस ए बी ई ट्रायंगल का मैं पेरीमीटर लूंगा तो मैं क्या करूंगा, तीनों का साइड ऐड करूंगा। तो तीनों का साइड ऐड करूंगा तो मुझे क्या मिला है, पहला साइड तो मुझे दिया हुआ है four by three, four by three, और ये साइड निकालने वाला काम ए में करना है, तो फोर बाई थ्री हुआ plus two whole one by two हो गया, और फिर plus two whole one by four हो गया। इसको मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई करूंगा तो मुझे यहाँ पर four by three plus five by two plus nine by four मिलेगा। इसका एलसीएम मैं देखता हूं तो मुझे एलसीएम इसका ट्वेल्व आएगा। इसका एलसीएम कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा। ये फोर टाइम्स में तो ये सिक्सटीन मिलेगा, ठीक है, ये सिक्स टाइम में जाएगा तो तीस हो जाएगा, और प्लस थ्री टाइम्स में तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो ये मुझे मिल जाएगा कितना, सत्ताईस प्लस सोलह तैतालीस होता है, तैतालीस और प्लस तीस तिहत्तर, तिहत्तर बट्टे बारह यानी तिहत्तर डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, ये आएगा ट्रायंगल का, ठीक है, ट्रायंगल का। और मुझे इस रेक्टेंगल का चाहिए बी सी डी ई का, rectangle B C E D E का, तो रेक्टेंगल यानी perimeter of, perimeter of rectangle, rectangle. तो अब जानते हैं पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, two in two into L plus B, L plus B, length in length plus breadth. तो यहां पर मुझे मिल जाएगा टू, लेंथ की वैल्यू मुझे मिला है कितना यहां पर two whole one by four, और प्लस रेक्टेंगल का जो ब्रेथ मिला है seven by three, seven by three. तो मैं लिख सकता हूं यहां पर कि मुझे two times of two whole one by four को मैं नाइन बाई फोर लिख सकता हूं और प्लस सेवन बाई थ्री था इतने मीटर में, चूंकि यूनिट जो है वो मीटर में है यहाँ पर। तो ये two whole sorry two times में टू टाइम्स ऑफ, यहाँ पर मैं एलसीएम लूंगा तो मुझे ट्वेल्व मिल जाएगा, ट्वेल्व को मैं फोर से डिवाइड करूंगा तो थ्री मिल जाएगा, three into nine, three into nine twenty seven मिल जाएगा, और प्लस यहाँ पर ट्वेल्व को मैं थ्री से डिवाइड करूंगा फोर मिलेगा, फोर इंटू सेवन ये ट्वेंटी एट हो गया, twenty eight plus twenty, twenty eight plus twenty seven ये फिफ्टी फाइव हो जाएगा, फिफ्टी फाइव, और यहाँ पर ये टू जो है इसको कैंसिल करेगा सिक्स टाइम्स में, या ऐसे ही छोड़ देता हूं कंपेयर करने के लिए। मुझे जो इसका डिनोमिनेटर चाहिए वो इक्वल चाहिए, तो पहले से ही ट्वेल्व है।
तो इसको मैं लिख सकता हूं two into fifty five divided by twelve. तो यहां पर या, ये मुझे मिल गया hundred zero one divided by twelve. तो देखिए ट्रायंगल का जो पेरीमीटर आया है तिहत्तर divided by seventy three divided by twelve आया है, और उसमें one zero one one zero आया है ना, हंड्रेड टेन आ गया है। हाँ हंड्रेड टेन आएगा ये ना, ये हंड्रेड टेन आ जाएगा। पचपन दूनी एक सौ दस, एक सौ दस डिवाइडेड बाई बारह। तो आप बोलोगे कि हंड्रेड टेन डिवाइडेड बाई ट्वेल्व जो है वो ग्रेटर देन है कितना, सेवेंटी थ्री डिवाइडेड बाई ट्वेल्व से। दिस इंप्लाइज कि perimeter of perimeter of perimeter of rectangle जो होगा वो ग्रेटर होगा, रेक्टेंगल जो होगा ग्रेटर देन होगा पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल से। पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल का साइन मैंने दे दिया। आयुष ने हैंड्स रेज किया है। हाँ आयुष बोलिए।
सर 110 बाई 12 कटेगा नहीं?
देखिए यहाँ पर ना पहले मुझे सेवेंटी, मुझे कंपैरिजन भी करना है ना। हाँ, अगर मुझे पेरीमीटर सिर्फ लिखना है तो मैं लिख सकता हूँ हाँ कि 55 डिवाइडेड बाई सिक्स मिलेगा, लेकिन मैं यहाँ, मैंने यहाँ पर इसलिए नहीं इसको कैंसिल किया है बिकॉज पहला जो मुझे fraction दिया था तिहत्तर डिवाइडेड बाई ट्वेल्व दिया था, तो मुझे क्या करना होता है जब fraction को मुझे कंपेयर करना होता है तो या तो मैं उसका न्यूमरेटर इक्वल करता हूं या डिनोमिनेटर इक्वल करता हूं। तो यहाँ पे ऑलरेडी डिनोमिनेटर जो है दोनों के डिनोमिनेटर ट्वेल्व ट्वेल्व आ गए हैं, तो मैं देख रहा हूं कि मुझे वो काम फिर करना नहीं पड़ेगा। ऑलरेडी मैं बोलूंगा कि मेरे पास अगर दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, डिनोमिनेटर सेम है, तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा उसकी वैल्यू बड़ी हो जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए मैंने कैंसिलेशन यहाँ पे किया नहीं, ठीक है। आप चाहे तो कर भी सकते हैं, और करने के बाद लेकिन कंपेयर करने के लिए आपको इसका डिनोमिनेटर इक्वल करना पड़ता, ठीक है। तो आई थिंक यहां तक सभी को समझ में आया है क्या? किसी को कोई डाउट हो तो जस्ट रेज योर हैंड। अच्छा कहूत करेंगे, चलिए रेडी हो जाइए कहूत के लिए, एक कहूत का सेशन कर लेते हैं फिर। हाँ होमवर्क लिख लीजिए क्योंकि कहूत के बाद सेशन हम लोग एंड कर देंगे। तो आप, आप अपने बुक का होमवर्क लिख लीजिए, आपके स्कूल बुक का, स्कूल बुक।
स्कूल बुक से आप क्या कीजिएगा, टू ए एक्सरसाइज आपका होमवर्क रहेगा, एक्सरसाइज टू ए होमवर्क रहेगा। चलिए सभी लोग कहूत के लिए तैयार हो जाए। तो कहूत में ऐड होना सभी को आता है। Just wait of wait for a minute. Okay, नहीं कोई जरूरी नहीं है, रिकॉर्डिंग ऑन भी रख सकते हैं। चलिए रिकॉर्डिंग ऑफ ही कर दे रहे हैं बिकॉज ये भी इसमें आ जाएगा। ओके।